सबसे फास्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें फर्स्ट इंडिया YouTube और हाँ, बेल आइकन दबाना ना। आगे बढ़ते हैं। कोरोना मरीजों से संक्रमण फैलने को लेकर गहलोत सरकार काफी गंभीर है और चिकित्सा विभाग ने केंद्रीय गाइडलाइंस के बावजूद भी संक्रमण रोकने के लिए एहतियातन तय किया है कि हाई रिस्क ग्रुप के कोरोना मरीजों को तभी अस्पताल से डिस्चार्ज किया जाएगा जब उनकी एक बार रिपोर्ट नेगेटिव आए। इसके साथ ही अन्य कई मुद्दों को लेकर चिकित्सा मंत्री डॉक्टर raghu sharma से खास बातचीत की सहयोगी विकास शर्मा ने।
कोरोना के संक्रमण की रोकथाम के लिए सरकार युद्ध स्तर पर जुटी हुई है। हमारे साथ मौजूद है चिकित्सा मंत्री डॉक्टर raghu sharma, उनसे बात करते हैं मौजूदा क्या स्थिति है, किस तरह से अब जो प्रवासी Rajasthan में आ रहे हैं उनको लेकर के क्या रणनीति आगे की बनी हुई है और आगे सरकार जो है और क्या एक्शन प्लान बनाई जा रही है। सर, अभी क्या स्थिति है Rajasthan की?
देखिए, जो पिछले एक मई के बाद में पॉजिटिव केसेस की संख्या में तो बढ़ोतरी हुई है और कम से कम सत्रह ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर पॉजिटिव केसेस नए, जहाँ पे पहले ग्रीन जोन था उसमें कुछ ऑरेंज भी बन गया, कुछ रेड जोन भी हो गया। बारह ज़िलों में ऐसी स्थिति है जहाँ पर पॉजिटिव केसेस ज़्यादा आए हैं, लेकिन हमने जिस ढंग से क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ डेवलप की है और मुख्यमंत्री जी बराबर उसको मॉनिटर कर रहे हैं, करीब ग्यारह सीनियर आईएएस ऑफिसर्स को दो-दो ज़िले की जिम्मेदारी दी सिर्फ क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ को मॉनिटर करने के लिए। हमारी जो एसीएस स्तर के अधिकारी हैं वीनू गुप्ता जी, वो ओवरऑल सारे स्टेट की क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ को मॉनिटर कर रही हैं। तो डेली बेसिस पे मॉनिटरिंग हो रही है चीफ मिनिस्टर साहब के द्वारा। हमने जो विलेज में कमेटियाँ बनाई है बहुत शानदार काम कर रही है, वो पूरा ध्यान रख रही है। कोई जो लोग प्रोटोकॉल तोड़ रहे हैं चौदह दिन का होम क्वारंटाइन जिनको रखा गया है, तो कुछ केसेज में हमने उनको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में भी भेजा है, कुछ लीगल एक्शन भी लिए गए हैं। कुल मिला के Rajasthan की स्थिति, चाहे पॉजिटिव केस ज़्यादा बढ़ गए हों, लेकिन हमारी रिकवरी की जो रेट है वो शानदार है।
हाँ सर, बात करें जांच की और साथ में जो पॉजिटिव केस आ रहे हैं उनको लेकर के संक्रमण नहीं फैले, इसको लेकर सरकार गंभीर है। कल ये तय किया गया था कि ना जो कोई भी पेशेंट जो पॉजिटिव आता है उसको जब तक उसकी नेगेटिव रिपोर्ट नहीं आती तो उसको डिस्चार्ज नहीं किया जाएगा।
देखिए, ये तो, ये पॉलिसी तो हमारी पहले से ही है कि चौदह दिन उसको हम रखते हैं, फिर उसका जब फोर्टीन्थ डे होता है तो वापस टेस्ट करके वो नेगेटिव होने के बाद फिर उसको डिस्चार्ज करने की कार्रवाई करते हैं। तो मैं समझता हूँ इसी प्रोसीजर के चलते हुए Rajasthan में जो रिकवरी की दर है वो हमारी बढ़ी है। मोर्टेलिटी भी हमारे यहाँ दो पॉइंट दो परसेंट है, जो नेशनल एवरेज से कम है। और डबलिंग का जो फिगर है हमारा अट्ठारह दिन से ज़्यादा का है अभी, और नेशनल का जो है वो बहुत कम है।
इन Rajasthan में जिस तरह जो कुल केसेस की संख्या दुगनी होने के दिन होते हैं, वो दिन भी हमारे अठारह दिन हैं। तो रामगंज जिस तरह चिंता का विषय था पूरे कंट्री के लिए, अब पूरी भारत सरकार ने उसकी भी तारीफ़ की है। जिस तरह से
तो सर क्या मानते हैं इस तरह के जो प्रयास किए गए, चाहे वो जांच की फैसिलिटी की बात करें, चाहे वो जितने भी डेंजर जोन निकल के सामने आए थे उन सब जगह पे सरकार ने जितना काम किया, क्या Rajasthan बिल्कुल रोल मॉडल के रूप में उभर के सामने आ रहा है?
देखिए, ये तो कंट्री मान रहा है, भीलवाड़ा मॉडल का पूरी देश और दुनिया में तारीफ़ हुई, फिर उसके बाद रामगंज हॉटस्पॉट बना, आज उसकी तारीफ़ हो रही है। तो जिस ढंग के मैनेजमेंट Rajasthan ने किए, जहाँ एक टेस्ट करने की फैसिलिटी नहीं थी दो मार्च को जब पहला पॉजिटिव केस आया, आज हमारी साढ़े सोलह हज़ार टेस्ट पर डे करने की कैपेसिटी बन गई है। हर रोज़ हम अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं। अब आने वाले दिनों में दस ज़िलों को हमने टारगेट किया है, जिन ज़िलों में पॉजिटिव केसेस की संख्या अभी बढ़ी है एक मई के बाद में, वहाँ पे अर्लीस्ट पॉसिबल टेस्टिंग फैसिलिटी हम शुरू कर रहे हैं। उसमें सिरोही है, जालोर है, नागौर है, हमारा गंगानगर है, अलवर है, इधर से आपका चित्तौड़ है, बांसवाड़ा है, इन ज़िलों में टेस्टिंग फैसिलिटीज़ हम शुरू कर रहे हैं। दस ज़िले हैं ये, तो कुल मिला के तैंतीस ज़िलों में किस तरह Rajasthan में टेस्टिंग फैसिलिटी जल्दी से जल्दी हम डेवलप कर सकें, उस पर फोकस है सरकार का। इंफ्रास्ट्रक्चर हमने ज़बरदस्त मजबूत किया है इस दौरान। आईसीयू की बेड की कैपेसिटी हमारे पास बहुत अच्छी है, हालांकि पेशेंट बहुत कम है, तेईस चौबीस पेशेंट आईसीयू में है, और वेंटिलेटर पे भी इक्का दुक्का, कभी तीन कभी चार, इस तरह से केसेस वेंटिलेटर पे है। तो जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने का प्लानिंग मुख्यमंत्री जी ने किया और क्वारंटीन फैसिलिटी को माइक्रो लेवल पे मैनेज करने की बात की है, तो Rajasthan इसीलिए जहाँ कहीं हॉटस्पॉट बना है हम वहाँ से निकल के आ जाते हैं। अब रामगंज की तो बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन थी, जिस ढंग की वहाँ की आबादी है, एक एक मकान में कई कई लोग रहते हैं, तो उसको सेंसस बेस हमने क्लस्टर्स में डिवाइड किया, रैंडम सैम्पलिंग ली। रैंडम सैम्पलिंग के बाद जो हमारे साठ साल की उम्र के हाई रिस्क ग्रुप के लोग थे उनको उनकी टेस्टिंग की गई। अब ये बार बार भ्रांतियाँ फैलाते हैं, सब टेस्टिंग कम होने से पॉजिटिव कम आ रहे हैं, ये गलत बात है, क्योंकि टेस्टिंग जितनी ऑन रिकॉर्ड हम कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा टेस्टिंग जोधपुर और जयपुर में ही तो हुई है। Rajasthan में सबसे ज़्यादा टेस्टिंग दो शहरों में। तो कोई टेस्ट कम करने की कभी कोई प्लानिंग नहीं है। हम सच्चाई सामने रख के चलते रहे और उसी का नतीजा है कि Rajasthan में स्थिति नियंत्रण में है।
सर चाहे बात करें भीलवाड़ा की, फिर चाहे बात करें रामगंज की, या फिर जब दिल्ली से तबलीगी समाज के लोग जो वो लौटे थे, वो हालात कई बार बिगड़े हैं, लेकिन हमने हर बार कंट्रोल की स्थिति में आए थे। क्या मानते हैं प्रवासी जो राजस्थानी आए हैं और केस एकाएक बढ़े हैं, आगामी दिनों में क्या केस वापस दोबारा से ट्रैक पे आएगी स्थिति?
देखिए, अभी तो अधिकांश लोग तो आ गए हैं, करीब आठ से दस लाख लोग आ चुके हैं Rajasthan में। और जो हमारे ग्रामीण अंचल थे पहले, जहाँ पे इस महामारी का असर कम था, अब जो गाँव में आएंगे, हॉटस्पॉट से आए हैं वो लोग, मुंबई से आए होंगे, चाहे गुजरात में अहमदाबाद से आए, सूरत से आए, पॉजिटिव केसेस की संख्या बढ़ना स्वाभाविक था, ये एस्टिमेटेड था हमारे लिए कि ये बढ़ेंगे संख्या, तो उसी अनुरूप में तैयारी की गई। और आप देखेंगे कि अब जो कुछ लोग और आने हैं बाकी, अब क्या है, ट्रेन्स भी शुरू होने वाली है, फ्लाइट की फैसिलिटीज़ डोमेस्टिक की भी शुरू हो गई, विदेशों से भी हमारे लोग आ रहे हैं, यूके से भी आया प्लेन। कुल मिला के चौदह दिन के क्वारंटाइन का जो हमने निश्चित किया है, कोई भी आदमी चाहे विदेश से आएगा या बाहर से आएगा, चौदह दिन या तो उसको होम क्वारंटाइन में या फिर उसको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में चौदह दिन रहना पड़ेगा। उसके बाद ही उसका, या फिर कोई शॉर्ट विजिट पे आ रहा है तो अपना मेडिकल चेकअप करा के आए, आरटीपीसीआर टेस्ट करा के आए, या यहाँ आने के बाद एक दिन क्वारंटीन में रह के अपना टेस्ट करा ले। ये सब कुछ Rajasthan में इस महामारी के प्रकोप को नियंत्रित करने के लिए हम लोग कर रहे हैं।
सर, बाहरी लोग जो आ रहे हैं उनको उनका जांच का दायरा बढ़ाने की कोई
टेस्टिंग तो मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ कि हर रोज़ कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं। आज ही मुख्यमंत्री जी ने जो जेएनयू में एक हज़ार कैपेसिटी की टेस्टिंग फैसिलिटी का आज शुभारंभ किया है। हर रोज़ हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं हम। कोबोस मशीन हमारी 25 मई के आसपास आ जाएगी, तो वो एक मशीन कोबोस डबल एट डबल ज़ीरो, उसकी कैपेसिटी साढ़े चार हज़ार है टेस्ट पर डे की। पहले हम जोधपुर में इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करके उसको जून से उसमें भी टेस्टिंग शुरू कर देंगे। पंद्रह जून तक दूसरी आ जाएगी। दो मशीन हमने मंगाई है अमेरिका से, दूसरी मशीन जयपुर में लगेगी। तो ये जो पच्चीस हज़ार का हमारा टारगेट है उसको भी नियर फ्यूचर में हम अचीव कर लेंगे और उसके बाद हर जिला मुख्यालय पर टेस्टिंग फैसिलिटी डेवलप होगी।
सर, लॉकडाउन का चौथा चरण जो है पूरा होने वाला है और अब काफ़ी रियायतें भी आप लोगों ने दी है, क्या मानते हैं अब आगे की स्थितियां जो हैं वो नहीं बिगड़े उसके लिए और क्या एक्शन प्लान रहेगा आप लोगों का, क्योंकि लोगों में जागरूकता जो है वही सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ है।
इस महामारी को नियंत्रित करने में सबसे पहले तो आम आदमी में जागरूकता, आईईसी, इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन, इस पे हमने सबसे ज़्यादा जोर दिया। और फॉर्चुनेटली आज Rajasthan में हर आदमी इस बात से भिज्ञ है, उसको पता है कि मुझे मास्क लगाना है, मुझे दो गज की दूरी बना के रखनी है, मुझे बार बार हाथ धोना है, मुझे समूह में नहीं जाना है, भीड़ में नहीं जाना है। ये जो सावधानियां हैं यही आदमी को बचा रही है इस महामारी से। उसके साथ साथ जो ट्रीटमेंट की फैसिलिटीज़ हैं, चाहे आप वेंटिलेटर पर्याप्त मात्रा में है हमारे पास, आईसीयू की बेड फैसिलिटी पर्याप्त मात्रा में है, और पीपीई किट है, चाहे एन नाइन्टी फाइव मास्क है, ट्रिप, ट्रिपल लेयर मास्क है, किसी चीज़ के प्रोक्योरमेंट में कोई कमी नहीं है Rajasthan के अंदर। और जिस ढंग का ट्रांसपेरेंट मैनर में प्रिक्योरमेंट का सिस्टम है और जो डिमांड बेस्ड है, जहाँ जहाँ जितनी ज़रूरत होती है वहाँ पहुँच जाता है। तो हमारा हेल्थ वर्कर्स वो भी सुरक्षित है और प्रदेश की जनता को भी कैसे हम सुरक्षित रख सकते हैं, ये दोनों मोर्चों पर सरकार काम कर रही है। और उसी का कारण है, चाहे हमारी प्लाज्मा थेरेपी हमने शुरू की है, उसके भी अच्छे परिणाम आए हैं, सक्सेसफुल परिणाम आए हैं, चाहे हमने ये जो मोबाइल ओपीडी वैन चलाई है दूसरे बीमारी के लोगों के लिए, वो भी उसके सार्थक परिणाम आ रहे हैं। हमारी प्रेग्नेंट बहनों के लिए जो व्यवस्था की है उसके भी अच्छे परिणाम आ रहे हैं। तो किसी प्रकार की Rajasthan में कोविड के साथ साथ दूसरी बीमारियों में भी दिक्कत नहीं हो, उसके लिए टेलीमेडिसिन का काम शुरू किया है, आठ से दो बजे तक ई मित्र से जोड़ा उसको। तो कुल मिला के कोई भी चीज़ ऐसी नहीं छोड़ी गई है जिससे आम आदमी हेल्थ के प्रॉब्लम से चिंतित हो और उसको कोई चिकित्सा मिले नहीं।
सर, नॉन कोविड पेशेंटों की समस्या को देखते हुए एक जून से एसएमएस अस्पताल जो है उसको रूटीन में शुरू किया जा रहा है, क्या मानते हैं उसके बाद में जो पॉजिटिव केस आएंगे कोरोना के, उनकी शिफ्टिंग को लेकर क्या प्लान है?
देखिए, जब ये बहुत ज़्यादा एक तरह से भयावह स्थिति हो रही थी तब एसएमएस अस्पताल को हमने लोगों को रेस्क्यू करने के लिए कोविड के पेशेंट्स को वहाँ भर्ती किया गया था। अब धीरे धीरे वहाँ वार्ड में तो कम से कम करीब करीब सारे लोगों को हम आरयूएचएस में शिफ्ट कर चुके हैं। जयपुरिया को पहले फ्री किया था हमने, अब एक पर्टिकुलर विंग को छोड़ के, क्योंकि चरक भवन में कोविड की ओपीडी रखी थी हमने शुरू में, अब चरक भवन को भी फ्री कर रहे हैं। ओपीडी भी एक उसी पार्ट में चलेगी जहाँ संक्रामक रोगों का हमारा जो एक पोर्शन है, उसके अलावा वार्डों को फ्री कर रहे हैं। कुल मिला के जो सर्जरीज हैं जो पेंडिंग है कई दिनों से, वो सर्जरी जब हो जाएंगी, एसएमएस हॉस्पिटल ऑलमोस्ट फ्री हो जाएगा दूसरी बीमारियों के इलाज के लिए।
ऐसे एक अंतिम सवाल मेरा यही है कि आप कहते हैं कि अब कोरोना के साथ जीना सीखना होगा हमको, तो लोगों को क्या अपील करना चाहेंगे, क्योंकि अब सब कुछ डिपेंड करता है लोगों की जागरूकता पर।
देखिए, बहुत हद तक तो प्रदेशवासी जागरूक हो गए। दो महीने से लगातार इस बात का प्रचार प्रसार हो रहा है, क्योंकि WHO क्या कह रहा है, मेडिकल साइंस क्या कह रही है, सबको मालूम है इसका इलाज नहीं है कोई, ना ही कोई वैक्सीन है। ऐसी परिस्थिति में हर व्यक्ति ने, चाहे वो पढ़ा लिखा है चाहे वो अनपढ़ है, आज इतनी जागरूकता हमारे यहाँ आ गई है पूरे प्रदेश में कि वो अपने आप को सुरक्षित रखने के सारी चीज़ें उसको मालूम है कि मुझे मास्क लगाना है, मुझे दो गज की दूरी बना के रखनी है, मुझे हाथ धोना है बार बार। और ये बार बार रिपीटेडली सरकार चाहे विज्ञापन के माध्यम से हो, चाहे टेलीविज़न पे स्टोरीज़ हैं, छोटे छोटे हमारे जो एड्स हैं, तो कुल मिला के आम आदमी को जागरूक करने में, चाहे पैम्पलेट्स के माध्यम से, ये जो जागरूकता का जो काम हुआ है वो भी अपने आप में इतना ज़रूरी था, क्योंकि कहा यही जा रहा ना कि बचाव ही इसका उपचार है। तो जब तक कोई इसकी दवा नहीं आती है सामने बाज़ार में, तब तक हमको सावधानियों से जीवन जीना है।
तो ये थे हमारे साथ चिकित्सा मंत्री डॉक्टर raghu sharma जी, उन्होंने बताया कि किस तरह से सरकार जो है इस पूरे मामले में मुस्तैद है, साथ ही ये भी कहा कि जागरूकता रखेंगे तभी हम इस बीमारी पर जीत पाएंगे। उम्मीद यही है कि हर व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी समझेगा और जागरूकता साथ ही कोरोना महामारी है उस पर जीत हासिल करेंगे। कैमरा पर्सन रामनिवास के साथ Vikas Sharma, first India news, Jaipur.